Nilos Unisex Salon and Academy, opposite Badr Vidyalaya, Vaishali Nagar, Ajmer. International Watches Collection by Minutes to Style, Martindale Bridge, Ajmer. इस खबर की प्रस्तुत करता है स्ट्रॉन यूनिसेक्स सैलून, कचहरी रोड, अजमेर। सैलून जो आपको देता है स्टाइल।
जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं MTTV INDIA. पूरे देश में नागरिकता संशोधन एक्ट को लेकर विरोध और समर्थन में रैलियां निकाली जा रही है, लेकिन इसी के साथ सोशल मीडिया और मोबाइल पर बहुत सारी अफवाहें वायरल हो रही है और ऐसी अफवाहों को के बाजार को रोकने के लिए MTTV INDIA एक छोटी सी कोशिश कर रहा है। हमने प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो से प्राप्त जानकारी पर कुछ अफवाहों को दूर करने की कोशिश की है, जिसमें आप सभी की मदद चाहिए, जिससे एक्ट पर फैल रही अफवाहों को हम रोक सकें। सवाल, क्या नागरिकता कानून किसी भी भारतीय नागरिक को प्रभावित करता है? बिल्कुल नहीं। इसका भारतीय नागरिकों से किसी भी तरह से कोई लेना देना नहीं है। भारतीय नागरिकों को संविधान में वर्णित मूल अधिकार मिले हुए हैं। नागरिकता संशोधन कानून या अन्य कोई भी चीज उनसे इन्हें वापस नहीं ले सकती। सवाल, नागरिकता कानून किस पर लागू होता है? नागरिकता कानून पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से 31 दिसंबर 2014 तक धार्मिक उत्पीड़न के चलते आने वाले हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, ईसाइयों और पारसी समुदाय के शरणार्थियों को नागरिकता देने के लिए है और ये सिर्फ उन्हीं पर लागू होता है। सवाल, इन तीन देशों के हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी और ईसाइयों को इससे कैसे लाभ होगा? यदि उनके पास पासपोर्ट, वीजा जैसे दस्तावेजों का अभाव है और वहां उनका उत्पीड़न हुआ है तो ये वह भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं। नागरिकता संशोधन कानून ऐसे लोगों को नागरिकता का अधिकार देगा। इसके अलावा ऐसे लोगों को जटिल प्रक्रिया से मुक्ति मिलेगी और जल्द भारत की नागरिकता मिलेगी। सवाल, क्या इसका अर्थ यह है कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान के मुस्लिम कभी भारत की नागरिकता नहीं ले सकेंगे? आपको बता दें, ऐसा बिल्कुल नहीं है। नागरिकता कानून के खंड 6 में किसी भी विदेशी व्यक्ति के लिए नेचुरलाइजेशन के जरिए भारतीय नागरिकता हासिल करने का प्रावधान पहले से ही है। इसके अलावा इस कानून के खंड 5 के तहत रजिस्ट्रेशन कराकर भी कोई भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकता है। यह दोनों ही प्रावधान जस के तस मौजूद हैं।
सवाल, क्या इन तीन देशों से गैरकानूनी रूप से भारत आए मुस्लिम अप्रवासी भारतीय नागरिकता कानून के अंतर्गत वापस भेजा जाएगा? बिल्कुल भी नहीं। नागरिकता कानून का किसी भी विदेशी को भारत से बाहर भेजने से कोई लेना देना नहीं है। किसी भी विदेशी नागरिक को देश से बाहर भेजने, चाहे वह किसी भी धर्म या देश का हो, की प्रक्रिया फॉरेनर्स एक्ट 1946 और पासपोर्ट भारत में प्रवेश एक्ट 1920 के तहत की जाती है। सवाल, क्या इन तीन देशों के अलावा अन्य देशों में धार्मिक आधार पर भेदभाव का सामना कर रहे हिंदू भी नागरिकता कानून के अंतर्गत नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं? नहीं, उन्हें भारत की नागरिकता लेने के लिए सामान्य प्रक्रिया से गुजरना होगा। इसके लिए उसे या तो पंजीकरण करवाना होगा अथवा नागरिकता हासिल करने के लिए आवश्यक समय भारत में गुजारना होगा। और नागरिकता कानून लागू होने के बाद भी द सिटीजनशिप एक्ट 1955 के तहत कोई भी प्राथमिकता नहीं दी जाएगी। सवाल, क्या नागरिकता संशोधन एक्ट में नस्ल, लिंग, राजनीतिक अथवा सामाजिक संगठन का हिस्सा होने, भाषा व जातीयता के आधार पर होने वाले भेदभाव पीड़ित लोगों को भी संरक्षण देने का प्रस्ताव है? नहीं, ऐसा नहीं है। नागरिकता कानून सिर्फ भारत के तीन करीबी देशों, जिनका अपना राजधर्म है, के छह अल्पसंख्यक समुदायों की सहायता करने के उद्देश्य से लाया गया है। विदेश में किसी अन्य प्रकार के उत्पीड़न का शिकार कोई भी व्यक्ति अगर द सिटीजनशिप एक्ट 1955 के तहत आवश्यक शर्तों का पालन करता है तो वह पंजीकरण और नागरिकता हासिल करने के लिए आवश्यक समय भारत में व्यतीत कर नागरिकता के लिए आवेदन कर सकता है। सवाल, क्या नागरिकता संशोधन कानून धीरे-धीरे भारतीय मुस्लिमों को भारत की नागरिकता से बाहर कर देगा? बिल्कुल भी नहीं, ऐसा नहीं है। नागरिकता संशोधन कानून किसी भी भारतीय नागरिक पर किसी भी तरह से लागू नहीं होगा। सभी भारतीय नागरिकों को मूलाधिकार मिला हुआ है, जिसकी गारंटी भारतीय संविधान ने दी है। सीएए का मतलब किसी भी भारतीय को नागरिकता से वंचित करना नहीं है। इसकी बजाय यह एक विशेष कानून है जो विदेशी नागरिकों, खासकर तीन विदेशी देशों के लोगों को भारतीय नागरिकता देगा जो कुछ विशेष परिस्थिति का सामना वहां कर रहे हैं।
सवाल, क्या नागरिकता संशोधन कानून के बाद एनआरसी आएगा और मुस्लिमों को छोड़कर सभी प्रवासी को नागरिकता देगा और मुसलमानों को हिरासत शिविरों में भेज दिया जाएगा? तो आपको बता दें कि ऐसा नहीं होगा। किसी भी अफवाह पर ध्यान न दें, क्योंकि नागरिकता संशोधन कानून का एनआरसी से कोई लेना देना नहीं है। एनआरसी का कानूनी प्रावधान दिसंबर 2004 से नागरिकता कानून 1955 का हिस्सा है। इसके अलावा इन कानूनी प्रावधानों को संचालित करने के लिए विशेष वैधानिक नियम बनाए गए हैं। यह नागरिक, यह भारतीय नागरिकों के पंजीकरण और उनको राष्ट्रीय पहचान पत्र जारी करने की प्रक्रिया को नियंत्रित करता है। यह कानूनी प्रावधान कानून की किताबों में पिछले 15-16 साल से है। सीएए ने इससे किसी भी तरह से नहीं बदला है। सवाल, नागरिकता संशोधन कानून के तहत नागरिकता के लिए क्या नियम है? तो आपको बता दें कि इस एक्ट के तहत समुचित नियम बनाए गए हैं। यह नियम सीएए के विभिन्न प्रावधानों को अमल में लाएंगे।